हेलो गाइस, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ बहुत अच्छा कर रहे होंगे। आज इस वीडियो में आपको जीएस का कंप्रहेंसिव स्ट्रेटजी प्लस यूट्यूब पे कहाँ से आप पढ़ सकते हैं फ्री, हर सब्जेक्ट वाइज, टॉपिक वाइज, जैसे मतलब पॉलिटी कहाँ से पढ़ सकते हैं आप, ज्योग्राफी कहाँ से पढ़ सकते हैं। उसके बाद जो Ssc में करंटली जो क्वेश्चंस पूछे जा रहे हैं वो किस बुक से पूछे जा रहे हैं, तो वहाँ से आपको हेल्प लेनी है, उस बुक को आपको परचेज करके पढ़ना है। ये वाली चीज़ें इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, वन बाय वन सबको लेंगे। उन चीज़ों को डिस्कस करने से पहले आपको कुछ चीज़ें ध्यान रखनी पड़ेगी जीएस में, irrespective of from which coaching, which teacher, which strategy you are watching और स्टडिंग, आपको ये चीज़ें फॉलो करनी करनी पड़ेंगी, अदरवाइज आपकी जीएस अच्छी नहीं हो सकती। फर्स्ट थिंग, सेल्फ स्टडी। आपको जीएस में सेल्फ स्टडी करनी पड़ेगी। आपको टीचर जब पढ़ाता है कोचिंग में, उस टाइम आपको चीज़ें याद हो जाती है और समझ आ जाती है। जैसे मान लो कि जीएस तो बहुत ईजी है, आपको किसी ने मॉडर्न हिस्ट्री पढ़ा दी, आपको स्टोरी के तौर पे बता दिया कि इस इवेंट के बाद ये हुआ, इस इवेंट के बाद ये हुआ, इस टाइम देश आज़ाद हुआ, वो चीज़ें इजी टू अंडरस्टैंड है, समझ आ जाएगी, लेकिन वो याद नहीं रहेगी until unless you do some self study. तो आपको सेल्फ स्टडी करनी है। सेकंड चीज़, आपको रिविजन टाइम टू टाइम करना पड़ेगा। जीएस एक ऐसी चीज़ है, आप कितना भी पढ़ लो, अगर इफ यू डोंट रिवाइज, पढ़ने का मतलब ही नहीं है, कोई भी मतलब नहीं निकलेगा, it's a waste of, sheer waste of time, ऐसे मान लो। उसके बाद थर्ड चीज़, आपको क्विजेस करते रहना पड़ेगा। कोई भी टॉपिक आपने पढ़ा, फॉर एग्जांपल पॉलिटी पढ़ा, पॉलिटी में एक सब टॉपिक पढ़ा, प्रेसिडेंट, पार्लियामेंट, प्राइम मिनिस्टर, कुछ भी पढ़ा, उसके क्विजेस लगाओ, मॉक टेस्ट लगाओ, उसके छोटे छोटे क्विज लगाओ, उससे आपको पता चलेगा कि आप कहाँ पे गलती कर रहे हो, कौन सा सेक्शन आपका अभी भी छूट गया। जैसे मान लो कोई टॉपिक है, उसमें पंद्रह क्वेश्चंस करे आपने, उसमें पाँच सात क्वेश्चन आप गलत कर रहे हो, तो इसका मतलब है आपका अभी भी वो टॉपिक अच्छे से नहीं हुआ है। ये तीन चीज़ें। इसके बाद हम बात करते हैं कि कौन से टीचर से आप यूट्यूब से पढ़ सकते हैं, कोचिंग नहीं कर रहे हो तो आप ये है, और ये सिर्फ टीचर्स का तब यूज़ है जो मैं बता रहा हूँ उनका, जब आपको खुद जीएस नहीं समझ आ रही। Otherwise GS is very simple, आप खुद किसी भी बुक से आप पढ़ सकते हैं, थ्योरी की जो बुक्स आती है उनसे खुद उठा के पढ़ोगे तो भी समझ आ जाएगा। बट स्टिल जो ये बड़ी बड़ी क्लासेस होती है, मैराथन क्लासेस, इनसे आप पढ़ोगे तो थोड़ा सा आपको एक ओवरव्यू अच्छा लग जाता है कि एंड टू एंड आपको पता चल जाएगा। स्टार्टिंग से ancient history, medieval history, modern history का आपका पूरा किसी को कोई बता देता है ईयर वाइज, तो आपको फिर जब आप खुद पढ़ोगे बुक से तो आपको बहुत इजी लगेगा। उसको शुरू करने से पहले जैसे मैंने अभी बताया आपको क्विजेस और मॉक टेस्ट बहुत जरूरी है, तो आप टेस्ट बुक पे मॉक टेस्ट लगा सकते हैं। Testbook one of the leading test provider है Ssc कैटेगरी में, और बीट Ssc बैंक, रेलवेज और जो भी गवर्नमेंट एग्जाम है, लगभग सत्तर हज़ार प्लस मॉक टेस्ट वहाँ पे अवेलेबल है, आप वो लगा सकते हैं। Ssc के पर्टिकुलरली सारे एग्जाम के वहाँ पे मॉक होते हैं। अभी पावर प्ले सेल चल रही है, तो वो टेस्ट बुक का Pro जो है उस पर भी मिलेगी आपको, टेस्ट बुक का जो नॉर्मल पास है उस पर भी मिलेगी। Pro चार सौ चार रुपये में और नॉर्मल दो सौ चौबीस रुपये में ये भी चल रहा है। टेन परसेंट ऑफ मिलेगा, मेरा Coupon Code आप यूज़ करोगे तो डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिलेगा। और Pro में क्या है, तो कुछ बेनिफिट्स होते हैं, अनलिमिटेड अटेम्प्ट्स मिलते हैं आपको, एक बार टेस्ट देने के बाद दोबारा देने को मौका मिलता है आपको, प्लस पूरे ईयर क्वेश्चन का पूरा भंडार आपको मिलता है, प्लस मॉक भी ज़्यादा उसमें होते हैं। तो आप Pro या जो भी आपको टेस्ट बुक पास पसंद आए ईयरली आप ये ले सकते हैं। अब आगे बढ़ते हैं, अब आगे बढ़ते हैं। देखो कोई लोग सजेस्ट करेंगे कि अब Ssc की जो जीएस है वो काफ़ी टफ आती है और आपको यूपीएससी की तरह प्रिपरेशन करना है। देखो अभी भी मैं कहता हूँ नहीं, बट जो मैं मैराथन क्लास सजेस्ट कर रहा हूँ उसमें कुछ कंटेंट ऐसा भी है कि आप यूपीएससी के लिए भी देखोगे तो ठीक है, देख सकते हो आप। जैसे पॉलिटी है, पॉलिटी तो आप यूपीएससी में लक्ष्मीकांत लोग प्रेफर करते हैं। अब हमारे को लक्ष्मीकांत का कंटेंट का ओवरव्यू हम पढ़ सकते हैं, बट डीप डाउन लक्ष्मीकांत में जाएंगे तो कहीं ना कहीं हमारे लिए मैथ्स और इंग्लिश और रीजनिंग के लिए टाइम नहीं बचेगा। तो इसलिए हमें वो क्लासेस लेनी है, बट थोड़ा सा कम ध्यान उनकी तरफ लगाना, मतलब इतना डीप में हमें नहीं पढ़ना है। ओवरव्यू और ऑब्जेक्टिव टाइप के क्वेश्चन हमें ध्यान में रखने ज़्यादा से। पहली बात करें हिस्ट्री की। देखो हिस्ट्री में तीन पार्ट है। तीन पार्ट में एंशिएंट, मॉडर्न और मीडियल और मॉडर्न, इन तीनों की सेपरेट सेपरेट मैराथन हो तो वो देख सकते हो, नहीं तो एक एक इंक्लूडेड मैराथन है विपिन गोयल सर की, जो GS by doctor Vipin Goyal है। उनकी मैंने मैंने जब स्टडी करी थी उनकी बायोलॉजी स्पेशली मैंने पढ़ी थी, डाइजेस्टिव सिस्टम हो गया, ब्लड सिस्टम, ब्लड का सर्कुले सर्कुलेटरी सिस्टम जो है ह्यूमन बॉडी का, काफ़ी अच्छे वीडियोज़ उनने बना रखे हैं। तो इसका जो एक मैराथन क्लास है आप वो देख सकते हैं। आपको यूट्यूब पे जो मैं सर्च करोगे history by Vipin Goyal marathon class, specially marathon लिख देना या कंप्लीट लिख देना तो अपने आप वो वाला वीडियो नीचे लिख रखा है इसलिए नीचे देख रहा हूँ। और दूसरा है जियोग्राफी का। इसमें देखो जियोग्राफी में दो टीचर है, तो एक तो सुमित राठी सर है, उनने भी पूरी जियोग्राफी की मैराथन क्लास करा रखी है। एक शुभम गुप्ता सर है अभियान, ये वाली ज़्यादा बेटर लगी मुझे। ये दोनों देखो, दोनों में से आपको जो समझ आए आप वो देख सकते हैं, ठीक है। तीसरी पॉलिटी। देखो पॉलिटी कहीं ना कहीं आपको अच्छे से करके रखनी है, बिकॉज पॉलिटी एक ऐसी चीज़ है जो irrespective of which exam you are going आपको पूछी जाती है, ठीक है। तो ये अच्छे से कर लेना। और इसमें सिद्धार्थ अरोड़ा है जो अनअकैडमी पे पढ़ाते हैं, प्लस इधर उन्हें तीस बत्तीस घंटे की क्लास आपको ले रखी है, पूरी पॉलिटी इसमें लक्ष्मीकांत वाली करवा रखी है। आना चाहिए डेढ़ की स्पीड पे देखो आप, और साथ में आपकी जो भी थ्योरी की बुक है, जैसे आप लूसेंट से पढ़ रहे हो तो वो लेके बैठ जाओ। उसमें कोई टॉपिक जैसे वो मान लो प्रेसिडेंट पढ़ा रहे हैं, या उसके अलावा आप मान लो वो पार्लियामेंट पढ़ा रहे हैं, या कुछ भी पढ़ा रहे हैं, एक्स वाई जी जितने भी फंडामेंटल राइट्स पढ़ा रहे हैं, फंडामेंटल ड्यूटीज़ पढ़ा रहे हैं, तो वो लूसेंट खोल लो आप। लूसेंट कोई ज़रूरी नहीं, लूसेंट आप किसी और बुक से पढ़ रहे हैं, मनोहर पांडे से पढ़ रहे हैं, किरण से पढ़ रहे हैं, वो खोलो और उसमें देखते जाओ। वो उनने दस चीज़ें बताई, लूसेंट में आठ चीज़ें लिख रखी है, तो आठ वाली इंपॉर्टेंट चीज़ें आप अंडरलाइन कर लो, ऐसे करके आपको कंप्लीट कर लेना। बट पॉइंट यह है कि वो जो पढ़ा रहे हैं उससे आपको थोड़ा कंप्रहेंसिव समझ आ जाएगा, तो चीज़ें याद आसानी से हो जाएगी, ठीक है। मैं इकोनॉमिक्स की बात करूँ, देखो इकोनॉमिक्स मोर और लेस करंट अफेयर्स है, ठीक है। करंट अफेयर को भी आपको अच्छे से करना है तो इकोनॉमिक्स है, इकोनॉमिक्स से जीडीपी का क्वेश्चन आ गया, बजट एलोकेशन के क्वेश्चन आ गए, वो कहीं ना कहीं इकोनॉमी से रिलेटेड है, तो आप वाले करो। उसके बाद Five year plan आप अच्छे से कर जाना, करके जाना, सारी बैंकिंग टर्म्स अच्छे से करके जाना, जैसे रेपो रेट है, बैंक रेट है, M C M C L R है, जो जितने भी बैंकिंग रेट्स है वो कैसे आप काम करती है, डिमांड सप्लाई कैसे काम करती है, ये वाली चीज़ें याद रखो। बाकी जो डेटा पुराना जैसे लूसेंट में दे रखा है, किसी भी बुक को जो छप गई दो हज़ार बाईस में, उसका जो डेटा है, जो रिसेंट डेटा है कि इतनी ग्रोथ आई, इतनी जीडीपी हुई, वो सब मतलब कोई काम का नहीं है। अभी तो लेटेस्ट ही चाहिए, तो आप इकोनॉमिक सर्वे या आप करंट अफेयर कहाँ से कर रहे हो वहाँ से आप सप्लीमेंट कर सकते हो उस चीज़ को।
उसके बाद मतलब इसके लिए कोई वीडियो मैं सजेस्ट नहीं करूंगा। Five year plan का ऐसे वीडियो आप सर्च करो गूगल पर, उसे पढ़ सकते हो। उसके बाद साइंस की देखो, साइंस सबसे ईजी सब्जेक्ट है। मोस्ट ऑफ द फोक्स जैसे हमने पढ़ा है दसवीं बारहवीं में, बारहवीं क्लास तक जिसे साइंस मैथ होता है जनरली ज़्यादातर लोगों का, तो उनको पता है फिजिक्स केमिस्ट्री बायो, आप ऐसे भी पढ़ोगे तो नॉर्मली समझ आ जाएगा। बट इसमें एक चीज़ सजेस्ट करूँगा मैं, जैसे बायो कुछ कुछ चीज़ें कॉम्प्लेक्स हो जाती है, जैसे मान लो डाइजेस्टिव सिस्टम कॉम्प्लेक्स हो गया, ब्लड जो ह्यूमन का ब्लड का सर्कुलेटरी सिस्टम है वो थोड़ा सा कॉम्प्लेक्स हो गया, मतलब ह्यूमन की जो डिफरेंट डिफरेंट डिजीजेस हो गई वो कॉम्प्लेक्स हो गई। तो इनका क्या करें, पर्टिकुलर वीडियो सर्च करो, डाइजेस्टिव सिस्टम Ssc लिख दो या गवर्नमेंट जॉब लिख दो और वीडियो, ऐसे सर्च करोगे तो आप कंप्लीट वीडियो आएगा प्रॉपर, वाले वीडियो से आपको करना है। ऐसे तैयारी कर सकते हैं आप ऐसे, मतलब डिफरेंट ऐसा मैराथन क्लास बोल के मतलब, क्योंकि उनमें कई टॉपिक ऐसे आएंगे मैराथन क्लास में जो Ssc में होंगे ही नहीं, लेकिन आप उसको पढ़ रहे होंगे। तो Ssc के सिलेबस उठाओ, उसमें से जो टॉपिक होगा उसको आप एज इट इज गूगल पे सर्च करो और उसे पढ़ो और उसे साथ साथ में अपनी बुक से पढ़ते जाओ। इसके अलावा है आपको पढ़ना है वो है लूसेंट की ऑब्जेक्टिव किताब है। वो ऑब्जेक्टिव किताब में जो क्वेश्चंस अब पूछे जा रहे हैं Ssc के, काफ़ी क्वेश्चंस उस किताब से मिल रहे हैं। उसमें क्या है, टॉपिक वाइज ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस दिए हुए हैं। जैसे मान लो हिस्ट्री, मॉडर्न हिस्ट्री आपने पढ़ी, तो मॉडर्न हिस्ट्री से जो आपने लूसेंट सब्जेक्टिव पढ़ी, उसके अलावा कितने पॉसिबल क्वेश्चंस अब तक आ चुके हैं अलग अलग एग्जाम में या कितने पूछे जा सकते हैं, वो उसमें बनाए हुए हैं। तो आप वो करो, उससे आपको पता चलेगा कि एक्चुअल में आपने जो पढ़ाई करी है वो कहीं ना कहीं मैच हो रही है आपकी नॉलेज, या आप जस्ट पढ़े जा रहे हो बस क्वेश्चन सोल्व नहीं हो रहे हैं आपसे। ये करना है। उसके बाद एक बुक आती है किरण की प्रीवियस ईयर की, ये बुक आती है, इतनी स्ट्रॉन्ग बुक है, इसमें लगभग चौदह पंद्रह हज़ार क्वेश्चन है और ये Ssc ओरिएंटेड है, मतलब Ssc की पर्टिकुलरली तैयारी कर रहे हैं, तो इसमें Ssc के जितने क्वेश्चंस आ रखे हैं आज तक जीएस के वो है। तो इसमें कौन सा पोर्शन आप, करंट अफेयर का पोर्शन आप इसमें स्किप कर सकते हो, इकोनॉमिक्स का भी Five year plan के अलावा सारा स्किप कर सकते हो, क्योंकि वो डेटा है, वो डेटा चेंज होता रहता है। कोई भी जीएस में जैसे जियोग्राफी में कुछ आ गया ऐसा जिसमें डेटा दिया हुआ है, जो डेटा जो रिसेंट डेटा है 2005 2007 का या 12 का 13 का 15 का, ऐसा वाला डेटा चेंज हो सकता है, जिससे पॉपुलेशन का कुछ चेंज हो सकता है, ये चीज़ें डेमोग्राफी वाली चीज़ें चेंज हो सकती है। अदरवाइज जो स्टैटिक पोर्शन है वो बहुत अच्छे से करो, आपको पता चलेगा Ssc में कैसी चीज़ें पूछे जा रही है, ये आपको यहाँ पे देखने को मिलेगी। तो इस इस सेंस में प्रीवियस ईयर के सेंस में आप किरण ले सकते हैं। ऑब्जेक्टिव के लिए लूसेंट बेस्ट है। बाकी मैंने सब्जेक्टिव के लिए आप जो फॉलो कर रहे हैं, कोचिंग के नोट्स फॉलो कर रहे हैं, कोई बुक फॉलो कर रहे हैं, तो आप वो करते रहें। आपको चीज़ें ध्यान रखनी है, रिवीजन आपको करते रहना है और जो इन्फॉर्मेशन है उसको थोड़ा सा समझना है। ऐसे मतलब ऐसे मगअप ज़्यादा कर सकते हो तो कर लो, बाकी समझ लोगे तो आपको बहुत ही अच्छे से याद हो जाएगी। जैसे हिस्ट्री वगैरह की चीज़ें समझ आ जाती है तो आप जल्दी से नहीं भूलोगे। इतना इस वीडियो में, आशा करता हूँ आपको बताई हुई इन्फॉर्मेशन हेल्पफुल रहेगी और आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो आप लाइक करें, इस चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें। This is all in this video guys, thank you, thanks for watching.